तो सरकार दे रही है दस हजार रुपए से लेके एक करोड़ रुपए जीतने का मौका।
पैसा ही पैसा होगा।
दोस्तों कौन सी ऐसी स्कीम आई है गवर्नमेंट की अभी जो एप्लीकेबल होने वाली है एक सितंबर 2023 से? हाँ भाई, अभी अगले हफ्ते एप्लीकेबल होने वाली है, क्योंकि आपके पास एक हफ्ता है तो तैयारी कर सकते हो। क्या क्या करना है, कैसे करना है, पूरा वीडियो में डिटेल में समझाऊंगा और ये एक करोड़ रुपए का प्राइस मिलेगा कैसे। तो दोस्तों वीडियो होने वाली है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसलिए आपसे हमेशा रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नीचे लाल बटन उसको दबा दें ताकि कोई भी वीडियो आए तो आपको मिले और आप उसे मिस ना करें। नमस्कार, मैं आपका दोस्त दीपक बैंसला स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। और अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, क्लिक करें, ज्वाइन करें, क्योंकि वहां पे आपको मिलेंगी अपडेट्स फाइनेंस और टैक्सेशन की। तो सर कौन सी ऐसी स्कीम है जिसमें सरकार एक करोड़ रुपए देने को तैयार होगी? दोस्तों सरकार की स्कीम है, अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने निकाली है स्कीम mera Bill Mera Adhikaar. आप समझ गए होंगे ये जो स्कीम दोस्तों है ये जीएसटी डिपार्टमेंट के द्वारा आई है, जिसके अंदर जो है आपको पूरा डिटेल में समझाने जा रहा हूं कि करना क्या है। हालांकि नाम सुन के आपको समझ आ गया होगा, mera Bill Mera Adhikaar, ये जीएसटी की एक इंसेंटिव स्कीम आई है कस्टमर्स के लिए। हम सब इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं दोस्तों, और एक सितंबर 2023 से एप्लीकेबल होने वाली है।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
तो देखिए ये तो सबको पता है कि ये स्कीम आ चुकी है, इसमें करोड़ रुपए जीत सकते हैं। सर कैसे जीतना है आप ये बताओ, मुद्दे की बात करो। तो दोस्तों हम पहले इस स्कीम को पूरा समझते हैं कि इसके अंदर गवर्नमेंट ने क्या चीज डाली हुई है। देखिए आप अगर कहीं भी घूमने जाते हैं, शॉपिंग करने जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, ट्रैवलिंग करने जा रहे हैं, खाना खाने जा रहे हैं रेस्टोरेंट में, या फिर आप अपने बर्तन लेने जा रहे हैं, चावल लेने जा रहे हैं, यानी कि ग्रोसरी स्टोर्स पे कहीं भी जा रहे हैं, छोटी दुकान पे जा रहे हैं, और अगर वहां पे आप कुछ भी माल खरीद रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि जो भी जीएसटी रजिस्टर्ड सप्लायर है उससे आपको प्रॉपर पक्का जो बिल है जीएसटी का वो लेना है, और अकॉर्डिंगली उस बिल को लेकर दोस्तों आपको ये बिल जो है अपलोड कर देना है mera Bill Mera Adhikaar app पर। इसमें आपको दोस्तों एक ऐप डाउनलोड करना है, mera Bill Mera Adhikaar app, जिसके अंदर आप ये इनवॉइसेस जो आपके पास पक्के प्रॉपर जीएसटी के इनवॉइसेस होंगे उनको आपको अपलोड करना है। तो गाइस इसके पीछे का पहले लॉजिक समझते हैं कि गवर्नमेंट ऐसा कर क्यों रही है। तो गाइस गवर्नमेंट ये चाहते हैं कि जो लोग कच्चे में अपना काम कर रहे हैं, इसका मतलब कच्चे में काम करने का मतलब है कि वो अपना माल बेच देते हैं और किसी को बिल नहीं देते और उसकी पेमेंट कैश में ले लेते हैं। तो उन्हीं सब चीजों के अवेयरनेस के लिए, उनको जागरूक करने के लिए हमारे बीच, हम सब कस्टमर्स के बीच गवर्नमेंट ये स्कीम लेके आई है कि आप कुछ भी माल खरीदे, कुछ भी परचेज कर रहे हैं और आप जो परचेज कर रहे हैं वो रजिस्टर्ड जीएसटी सप्लायर से ले रहे हैं। अब आपको ये समझना पड़ेगा जो पर्सन जीएसटी में रजिस्टर्ड होगा वही तो आपको इनवॉइस दे पाएगा ये वाला। तो इसके लिए दोस्तों आप ये समझिए पहले कि देखिए जीएसटी आप हर किसी से नहीं मांग सकते कि सर मुझे, मैंने आपसे माल खरीदा तो आप उससे लड़ पड़े कि भाई मुझे जीएसटी का इनवॉइस तो दे दो, मुझे अपलोड करना है mera Bill Mera Adhikaar app में और एक करोड़ रुपए जीतने हैं। तो ऐसा भी नहीं होगा। वो पर्सन अगर जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो आपको प्रॉपर उससे बिल लेना है सप्लायर से। अब वो रजिस्टर्ड है या नहीं है वो कैसे पता चलेगा? तो दोस्तों आप उसके पैन नंबर से भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जीएसटी की वेबसाइट पर जाके सर्च टैक्स पेयर में अगर आप पैन नंबर डालेंगे तो वहां पे पता लग जाएगा कि वो पर्सन रजिस्टर्ड है या नहीं है।
सेकेंडली, और इवन आप उससे पूछ सकते हैं कि भाई आप रजिस्टर्ड हो तो प्रॉपर हमें बिल दे दो, क्योंकि अगर वो रजिस्टर्ड नहीं है तो आपको सिंपल एक इनवॉइस बना के दे सकता है, कच्चा बिल दे सकता है अपना ये, लेकिन वो आपका रजिस्टर्ड जो है जीएसटी का बिल नहीं माना जाएगा। तो सर आप ये बताइए इसमें कितने रुपए तक का इनवॉइस अपलोड कर सकता हूं और कितने इनवॉइस अपलोड कर सकता हूं mera bill mera adhikaar में? तो सर देखिए, आप अगर आपके पास कोई इनवॉइस है दो सौ रुपए कम से कम उसकी वैल्यू होनी चाहिए, यानी कि दो सौ रुपए उससे ज्यादा की वैल्यू का है तो आप उसको अपलोड कर सकते हो। कितने कर सकते हो? देखिए आप जितने मर्जी करो, लेकिन गवर्नमेंट जो यहाँ पे लेगी ना ड्रॉ निकालने के लिए, लकी जो ड्रॉ निकालेगी उसके अंदर जो गवर्नमेंट है हर महीने 25 इनवॉइस लेगी एक कस्टमर से, यानी कि अगर आपने 30 इनवॉइस अपलोड कर रखे हैं तो सिर्फ 25 इनवॉइस गवर्नमेंट अपने हिसाब से लेगी और अकॉर्डिंगली लकी ड्रॉ निकालेगी, जिसमें आपका नाम आ सकता है दस हजार रुपए, दस लाख रुपए, एक करोड़ रुपए जीतने का। और गाइस ये जो स्कीम है अभी कुछ यूनियन टेरिटरीज और स्टेट्स के लिए एप्लीकेबल होने वाली है। जैसे उसके नाम क्या है, हरियाणा के लिए, आसाम के लिए, गुजरात के लिए, और यूनियन टेरिटरीज है दमन दीव, दादरा हवेली और पौंडीचेरी। तो गाइस इन राज्यों के लिए फिलहाल अभी और यूटीज के लिए एप्लीकेबल है एक सितंबर 2023 से, जिसमें अभी भी आपके पास मौका है, आप तैयारी कर सकते हो, पूरा प्रिपेयर कर सकते हो। तैयारी करनी क्या है आप बताते हैं, तैयारी करनी क्या है आपको। सिंपली क्या करना है दोस्तों, आपको अपने मोबाइल के अंदर अगर आप एप्पल यूज करते हो तो आप अपने एप्पल स्टोर में जाके, या फिर एंड्रॉइड यूज करते हो तो एंड्रॉइड स्टोर में जाके, प्ले स्टोर में जाके आप mera bill mera adhikaar app डाउनलोड कर सकते हो। वहां पे सिंपल आपको इन्फॉर्मेशन देनी है क्या, अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर और आप किस स्टेट से बिलोंग करते हो वो इन्फॉर्मेशन आपको डालनी है। अकॉर्डिंगली आपके पास ओटीपी आ जाएगा, रजिस्ट्रेशन आपका उसके अंदर हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन के बाद आप लॉगिन करना है और दोस्तों वहां पे आपको पूरा जो डिटेल दिख जाएगी कि आपको वहां पे ऑप्शन देगा इनवॉइस को अपलोड करने का कि आप कैमरे से अपलोड कर सकते हैं, अपने मोबाइल से अपलोड कर सकते हैं, कोई पीडीएफ फाइल है उसको अपलोड कर सकते हैं। सो भाई फ्रैंकली स्पीकिंग मैं तो इसमें पार्टिसिपेट करने वाला हूं, मैं सही बता रहा हूं, क्योंकि ये सुनहरा मौका है। सरकार आपको पैसे दे रही है भाई, सरकार से पैसे लेने चाहिए, राइट?
अरे हाँ भाई हाँ।
सो इसलिए सुनहरा मौके को अपना लो। और गवर्नमेंट की जो स्कीम आई है ये mera bill mera adhikaar जीएसटी इंसेंटिव स्कीम, दोस्तों इसमें बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करो। सो मैक्सिमम दोस्तों प्लीज वीडियो को मैक्सिमम शेयर करें सबके साथ, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, ताकि लोगों तक ये इंफॉर्मेशन पहुंच पाए भाई, क्योंकि आपका फायदा तो मैंने करा दिया ना। तो भूल ना जाना, एक सितंबर 2023 को स्कीम लॉन्च होने वाली है, तो सोच क्या रहे हो भाई, जल्दी पार्टिसिपेट करो। और वीडियो अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.